चलिए दोस्तों, आज हम विनका प्लांट के बारे में बात करेंगे और ये प्लांट इतनी हेवी ब्लूमिंग करता है और हर घर में आपने इन प्लांट को देखा होगा। बहुत ही आसानी से बीज से ग्रो होने वाला प्लांट है। कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं, लेकिन बीज से बहुत ही अच्छे से ये प्लांट ग्रो हो जाते हैं। और ये देखिए दोस्तों, इसमें मैंने जो वेस्ट मटेरियल हमारा निकलता है गार्डन का, वो डाला था, तो उससे इतनी सारे प्लांट तैयार हो गए हैं। कौन से प्लांटर में आप देखेंगे कि इनके जो प्लांट नहीं है, छोटे-छोटे इनके बीज होते हैं बारीक बारीक से काले काले, और दोस्तों जहाँ गिर जाते हैं वहीं ग्रो हो जाते हैं। हाइब्रिड हो या देसी हो, सारे विनका मेरे पास बीज से ही ग्रो हुए हैं। और दोस्तों मैं आपको आगे दिखाने वाली हूँ कि ये देखिए कितनी हेवी ब्लूमिंग हो रही है। विंटर शुरू हो गया है, लेकिन दोस्तों थोड़ी सी केयर के साथ ये प्लांट विंटर में भी बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग करता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके सदाबहार विनका प्लांट इसी तरह ब्लूमिंग करते रहे पूरी ठंड में, तो कुछ टिप्स और कुछ फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उसी के साथ ये देखिए दोस्तों कितने सुंदर कलर है, और विनका में तो बहुत ज़्यादा कलर होते हैं जो हाइब्रिड विनका होते हैं। तो ये जो बीज से ग्रो हुए हैं, तो मुझे पता नहीं है कि कहाँ से कब आए हैं ये सारे प्लांट मेरे यहाँ, पर जैसे जैसे ये फ्लावरिंग करते गए और मैं इनको रिपोर्ट करती जाती हूँ। तो कुछ देसी है और कुछ हाइब्रिड है। ये देसी देखिए, और इसमें वाइट में येलो कलर का डॉट्स है और कुछ वाइट फ्लावर है, उसमें रेड कलर के डॉट्स है। तो दोस्तों भिन्न भिन्न कलर और भिन्न भिन्न कलर के शेड आते हैं विनका में, और बहुत बड़े प्लांटर की ज़रूरत होती नहीं है। मैंने तो जो पॉलीथीन होती है, कैरी बैग होते हैं, उन्हीं में इनको ग्रो कर रखा है। तो इनमें भी बहुत अच्छे से ये प्लांट ब्लूमिंग करते रहते हैं और बड़ा ही हार्डी प्लांट होता है, एकाएक ये ख़राब नहीं होता है। प्लांट जब ख़राब होते हैं जब बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग हो जाए, तो बस इसी चीज़ों का ध्यान रखना है। और देखिए दोस्तों कितने सुंदर सुंदर कलर है, लाइट है, डार्क है, इसमें कौन सा डॉट्स है, उसमें कौन सा। तो इस तरह से ये प्लांट हाइब्रिड हो या देसी, सारे बहुत ही ज़्यादा हेवी ब्लूमिंग करते हैं। तो विंटर केयर आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो आपको मैं अपने सारे प्लांट दिखा रही हूँ, न जाने कितने ही प्लांट है दोस्तों। और इस तरह से इनमें बीज भी बनते हैं, ये देखिए इस तरह से। तो हाइब्रिड में बनते हैं, देसी में तो होते ही हैं बीज, लेकिन हाइब्रिड में भी इनके बीज वैसे ही होते हैं। तो आप बीज से बहुत आसानी से इन प्लांट को ग्रो कर सकते हैं, हाइब्रिड को भी।
मैं एक बार नर्सरी गई थी, वहाँ पर बहुत ही सुंदर कलर था विनका का, तो बहुत ज़्यादा महँगा वो प्लांट हो रहा था। तो मैंने उनसे कहा था कि आप मुझे पैसे लेकर इनके बीज दे दीजिए, लेकिन दोस्तों उनके वहाँ पर उनके प्लांट में एक भी बीज नहीं था। तो ऐसा क्यों हुआ ये मुझे पता नहीं है, पर मेरे यहाँ पर जो हाइब्रिड विनका है उनमें सब में बीज बनते हैं और बीज से ही कई कई प्लांट ग्रो हो जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से फलियाँ आती है और सूखने के बाद ये प्लांटर में गिर जाती है तो इधर उधर, तो इनमें जो है फ्लावरिंग सॉरी ये ग्रो होने लग जाते हैं। अभी ये सारी फलियाँ कच्ची है और टाइम टाइम से इन पर इनको हटाते रहिए, नहीं तो ये जो है आपके यहाँ ब्लूमिंग कम कर देंगे। और अगर बड़ा प्लांटर है तो ज़्यादा है ब्लूमिंग होगी, छोटे प्लांटर है तो थोड़े से प्लांट छोटे रह जाते हैं। तो पर आप चाहे जिस तरह के प्लांटर में इनको ग्रो कर सकते हैं। देखिए मिट्टी को हमेशा विनका की पोरस बनाइए, एकदम से लाइट वेट मिट्टी बनाइए। लाइट वेट मिट्टी से क्या हो जाता है कि प्लांटर में जो है पानी ठहरता नहीं है, अच्छे से ड्रेनेज बनाइए। और फिर देखिए दोस्तों विनका किस तरह विंटर में भी फ्लावरिंग करता है। विंटर में कम पानी दीजिए और अच्छी खासी धूप, जहाँ पर पूरे छः सात आठ घंटे की धूप आती हो, वहाँ पर इन प्लांट को रखिए। विंटर में दोस्तों जो हार्डी प्लांट होते हैं, अगर आप उनसे ब्लूमिंग लेना चाहते हैं तो आपको इन्हें पूरी भरपूर धूप देनी होगी। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हम किस आ, मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से मैं अपने प्लांट की केयर करती हूँ। सबसे पहले तो आप इन जो सूखी पत्तियाँ वगैरह, सूखे फूल है, इनको हटा दीजिए, क्योंकि विंटर में फंगस लगने का बहुत ज़्यादा डर होता है और इसीलिए प्लांट ख़राब हो जाते हैं। गर्मियों में क्या हो जाता है, ये हमारे मल्चिंग का काम कर देते हैं, लेकिन अभी ठंड में इन्हें हमें हटाना ज़रूरी है। अच्छे से गुड़ाई करते रहिए। दोस्तों हर प्लांटर की गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी होता है, हर एक महीने में, पंद्रह दिन में, जैसे भी आपको टाइम मिल जाए। और मिट्टी पोरस है तो फटाफट से गुड़ाई हो जाती है। और ये देखिए दोस्तों, ये है हमारे प्लांट का खाना। तो विंटर में हर प्लांट को ज़्यादा खाने की ज़रूरत होती है, मतलब ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र के साथ साथ आप ठोस फर्टिलाइज़र भी इन्हें देते रहिए। तो केले के साथ हम देंगे चाय पत्ती। दोस्तों चाय पत्ती बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र होता है। और दोस्तों मैं ज़्यादातर ऑर्गेनिक चीज़ें ही यूज करती हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप ये देखिए, ये है डीएपी है कि एनपीके है, मुझे पता नहीं है। रखे थे तो मैं थोड़े थोड़े, अभी विंटर आ गया है तो जो फूल वाले प्लांट है उनमें डाल देती हूँ। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके प्लांटर की मिट्टी उपजाऊ बनी रहे तो कम से कम केमिकल युक्त फर्टिलाइज़र का यूज़ कीजिए। चाहे आपको जो है हर दस दिन में फर्टिलाइज़र देना पड़े, लेकिन ऑर्गेनिक ही आप यूज़ कीजिए। ये तो मेरे पास रखा था तो मैंने आपको दिखा दिया है, मैं ख़रीद कर नहीं लाई हूँ। जैसे हमारे पास में एक आंटी रहते हैं तो उनके यहाँ पर खेत है तो उन्होंने मुझे दिया था कि तुम अपने प्लांट में ये फर्टिलाइज़र दे देना, बहुत अच्छे से हेवी ब्लूमिंग करेंगे। लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है, मैं सारा ऑर्गेनिक ही यूज़ करती हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि आपके प्लांट अच्छे से ब्लूमिंग करते रहे तो टाइम टाइम से पिंचिंग प्रूनिंग करते रहिए। दोस्तों, इसकी मैं प्रूनिंग कर रही हूँ क्योंकि टहनियाँ बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है। तो अगर जिस प्लांट की टहनियाँ बहुत लंबी हो गई है तो आप उनको हट, छोटी कर दीजिए। जो दूसरे प्लांट ग्रो हो जाते हैं, कुछ ना कुछ बीज गिरते रहते हैं और चिड़िया वगैरह के द्वारा भी बहुत सारे बीज हमारे गार्डन में आते रहते हैं पराग के साथ तो उनको भी हटाते रहिए। ये देखिए यहाँ पर जो कुछ बीज गिर गए होंगे तो इनका यहाँ पर भी ग्रो हो गया। इस तरह से फलियाँ सूख कर और प्लांटर में गिर जाती है तो प्लांट यहीं पर ग्रो होने लग जाते हैं। तो दोस्तों मैं विनका को कभी भी ग्रो नहीं करती हूँ और मैंने कटिंग से भी नाम के लिए या कभी मैंने आपको बताने के लिए ग्रो किया होगा, लेकिन मैं कटिंग से भी ग्रो नहीं करती हूँ क्योंकि विनका बीज से ही बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। और जैसे ही हम प्रूनिंग करेंगे दोस्तों, ये प्लांट नीचे से अपनी ग्रोथ बढ़ा देगा। और इसमें, इसी प्लांटर में देखिए दोस्तों, दो प्लांट, दो कलर शेड लगे हुए हैं। मेरा तो ध्यान भी नहीं गया था। और दोस्तों अच्छे से इन सभी सूखी पत्तियों, बीज वगैरह जो भी है, इनको हम हटा देंगे। तो वही प्रोसेस है दोस्तों जो मैंने आपको अभी आगे दिखाई थी। इसकी भी हम अच्छे से गुड़ाई कर देंगे और गुड़ाई के साथ ही हम इनमें वही फर्टिलाइज़र दे देंगे। तो थोड़ी सी किसी किसी प्लांटर की मिट्टी सख्त हो जाती है। और अब देखिए दोस्तों अच्छे से गुड़ाई करने के बाद आपको क्या करना है, वही हम खाद इनमें भी दे देंगे, केले के छिलके और चाय पत्ती। और अगर आपके पास केले के छिलके नहीं हैं तो आप गोबर खाद भी दे सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों केले के छिलके और सरसों खली और इनसे बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। अच्छा खासा पोटाश मिल जाता है हमारे प्लांट को, तो उसी से हमें अच्छी फ्लावरिंग मिल जाती है। तो दोस्तों ये फर्टिलाइज़र मैं अभी दे रही हूँ, एन पी के डी ए पी के क्या है ये। गर्मियों में मत देना क्योंकि गर्मियों में दोस्तों वैसे ही इतनी तेज़ धूप होती है और फिर अगर इस तरह की गर्मी अगर आप अपने प्लांट को दे रहे हैं तो प्लांट आपका कब सूख जाएगा पता ही नहीं चलेगा। अभी दे देते हैं, इसको ख़त्म मुझे करना है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा है मुट्ठी भर। तो दो दो चार चार दाने मैं सब में दे दूँगी सारे विनका में। और ये देखिए, ये है देसी विनका और कितनी ज़्यादा इसमें ये जो सूखी पत्तियाँ हैं दोस्तों, इसका उपयोग भी मैंने आपको दिखाया था कि क्या करना है। इन सूखी पत्तियों को आप आप मेरी इससे पहले जो वीडियो है उसमें जाकर देख सकते हैं। सूखी पत्तियों को मैं सबको ग्रो सॉरी कंपोस्टिंग में काम में ले लेती हूँ। आज मैं आपको इनकी जो है कटिंग भी ग्रो करना दिखा देती हूँ। कुछ नहीं करना है, नीचे नीचे की पत्तियाँ हटा दीजिए और देखिए इस तरह से आप प्लांटर में दबा दीजिए और ये कटिंग ग्रो हो जाती है, बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। नीचे की पत्तियाँ ज़रूर रिमूव कीजिए और दो तीन डॉट्स अंदर चले जाने चाहिए, नोट्स सॉरी। और फिर देखिए थोड़े टाइम में, यह थोड़ा हार्डी प्लांट है तो थोड़ा टाइम लगेगा इनको ग्रो होने में, और बीज वगैरह भी हटा दीजिए, वरना फिर आपकी कटिंग नहीं चल पाएगी अगर सारी चीज़ें आपने इसी में छोड़ दी तो। और थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों इनको ग्रो होने में, लेकिन ग्रो हो जाएगी। हार्डी प्लांट की जो कटिंग होती है उसको टाइम लग जाता है, महीने दो महीने बन जाते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से मैं अपना गार्डन जो है तैयार करती हूँ। ये देखिए दोस्तों, कहाँ कहाँ हर प्लांटर में आपको जो है इसके प्लांट दिख जाएंगे। ये देखिए इतनी ज़्यादा हेवी ब्लूमिंग हो रही है सभी प्लांट में।